So, <clears throat> uh, very good afternoon and a very very warm welcome to all the beautiful aspirants. Hi, this is Shubham and I welcome you once again on the platform of LawEx by Smartkeeda. आप सभी खूबसूरत लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। uh, तो रोज की तरह हमेशा की तरह दो इंपॉर्टेंट न्यूज आपके सामने प्रेजेंट लेकर आया हूं। तो आइए डिस्कस करते हैं कौन से वो दो इंपॉर्टेंट न्यूज है एंड ये आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों। तो बढ़ते हैं पहली न्यूज की तरफ। द वेरी फर्स्ट न्यूज आप सभी के सामने ये रहा। पहला न्यूज ध्यान से पढ़ेंगे, डिस्कस करेंगे, ये है कि why are BJP and allies vying for the post of speaker of Lok Sabha. तो यहां पे देखिए आप सभी को पता है कि लोकसभा इलेक्शंस कंप्लीट हो चुके हैं, रिजल्ट आ चुकी है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शपथ भी ले लिया, ठीक है। अगर आपको याद हो कि बीजेपी गवर्नमेंट ने इस पर्टिकुलर इलेक्शन में, बीजेपी गवर्नमेंट ने इस पर्टिकुलर इलेक्शन में 240 सीटें जीती हैं, बट भैया इनको सरकार बनाने के लिए 272 सीटों की जरूरत थी, क्योंकि 543 सीट्स होती है कहां पे, हमारी लोअर हाउस में, या आप कह लो लोकसभा के अंदर, या तो लोकसभा के अंदर। अब यहां पे क्योंकि बीजेपी के पास 240 सीट्स है, तो इस, इनको मेजॉरिटी की सरकार बनाने के लिए 14 डिफरेंट पार्टीज के साथ अलायंस बनाना पड़ा। <clears throat> एक सेकेंड <clears throat> जी, सो 14 डिफरेंट पार्टीज के साथ इनको कोलैबोरेट करना पड़ा, ठीक है, जिसके बाद इनकी टोटल सीट हो गई 293, जिसे हम एनडीए गवर्नमेंट भी कहते हैं, जिसे हम एनडीए गवर्नमेंट भी कहते हैं, ठीक है। यहां पे जो सबसे बड़ा रोल रहा बीजेपी को सपोर्ट देने का, वो रहा है 28 सीटों का। ये 28 सीट कहां से आई है, तो आई है आंध्र प्रदेश और बिहार से, ठीक है। अब जो आंध्र प्रदेश के तरफ से <clears throat> सपोर्ट आया है बीजेपी को एंड बिहार की तरफ से जो सपोर्ट आया है बीजेपी को, ये दोनों पार्टीज जो है ये डिमांड कर रही हैं क्या, स्पीकर की सीट के लिए, ठीक है, कि इनको भैया लोकसभा का स्पीकर बनना है। तो लोकसभा का स्पीकर का इंपॉर्टेंस क्या है, इसे समझने के लिए आज हम लोग इस पर्टिकुलर न्यूज को डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो न्यूज ये है कि why are BJP and allies vying for the post of speaker of Lok Sabha, ठीक है। इससे पहले जो लोकसभा के स्पीकर थे वो थे ओम बिरला, ठीक है। तो ओम बिरला स्पीकर रह चुके हैं, अब नए स्पीकर की अपॉइंटमेंट होने वाली है। बीजेपी गवर्नमेंट भी चाहती है कि उनका कोई कैंडिडेट लोकसभा का स्पीकर बने, जो जेडीयू है वो भी चाहती है कि उनका कैंडिडेट स्पीकर बने एंड आंध्र प्रदेश की जो, अ, अलायंस है बीजेपी गवर्नमेंट की, वो भी चाहती है कि उनका कैंडिडेट लोकसभा का स्पीकर बने। तो क्या रीजन है कि सभी लोकसभा के स्पीकर का पोस्ट चाहते हैं, आज इस चीज को समझेंगे इस पर्टिकुलर न्यूज के अंदर, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर हम लोग कौन-कौन सी बातों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले न्यूज को डिस्कस करेंगे, उसके बाद डिस्कस करेंगे office of the speaker of Lok Sabha, फिर डिस्कस करेंगे what are the powers of speaker of Lok Sabha and significance of the post of speaker for the opposition and the NDA allies, ठीक है। तो क्या सिग्निफिकेंस है, क्यों एनडीए अलायंस अपने कैंडिडेट को लोकसभा का स्पीकर बनाना चाहती है। आइए, सो न्यूज ये है कि द टीडीपी, टीडीपी यानी कि यहाँ पे आंध्र प्रदेश बीजेपी की आंध्र प्रदेश वाली अलायंस एंड जेडीयू जो कि बीजेपी की बिहार वाली अलायंस है। Two of the BJP's main NDA allies are reportedly vying for the position of speaker as the 18th Lok Sabha gets ready to convene. ठीक है? The speaker is chosen as the presiding officer of the Lok Sabha following the administration of the oath to new members by a pro tem or temporary speaker. So यहाँ पे जो स्पीकर है इसके पोस्ट के लिए बीजेपी के जो अलाइज है वो फाइट कर रही है, है ना। आंध्र प्रदेश की जो टीडीपी है एंड बिहार की जो जेडीयू है, ये दोनों अपने कैंडिडेट को एज अ लोकसभा स्पीकर बैठाना चाहती है। इनफैक्ट बीजेपी गवर्नमेंट भी अपने कैंडिडेट को यहाँ पे इस पोस्ट पे बैठाना चाहती है। तो रीजंस क्या है इसे समझो। सबसे पहले समझते हैं कि office of the speaker of Lok Sabha. About the office, Article 93 of the Indian Constitution provides for the office of the Speaker and Deputy Speaker who are to be elected as soon as may be after the commencement of the House. जैसे ही लोकसभा की शुरुआत होगी, जैसे 18th लोकसभा की शुरुआत हो चुकी है, वैसे ही यहाँ पे एक डिप्टी स्पीकर एंड एक स्पीकर को अपॉइंट किया जाएगा। Election in term of the speaker, he, she is elected by a simple majority in the house and the term ends with the dissolution of the house. She, he can also resign or can be removed from office before that. तो यहाँ पे जो स्पीकर का इलेक्शन होता है, ही शी यानी कि यहाँ पे महिलाएँ भी इलेक्ट हो सकती है एंड पुरुष भी इलेक्ट हो सकते हैं, यानी कि लोकसभा के स्पीकर के रूप में आपको वुमेन या मेन दोनों देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे वुमेन या मेन जो भी इलेक्ट होंगे, इनके इलेक्शन के लिए सिंपल मेजॉरिटी की जरूरत होती है, यानी कि मोर देन हाफ, ठीक है। रिमूवल ऑफ द स्पीकर की बात करूँ तो as per article 94 of the Indian constitution, a motion of no confidence can be moved against the speaker with notice of 14 days. तो यहाँ पे अगर किसी स्पीकर को रिमूव करना है उसके पोस्ट से, तो एक नो कॉन्फिडेंस मोशन को रेज करने की जरूरत है, बट उससे पहले 14 दिन का यहाँ पे एक इंफॉर्मेशन या नोटिस पीरियड जो है वो देने की जरूरत है। Also like any other member of the house, he can face disqualification, and disqualification के बेसिस पे यहाँ पे स्पीकर को रिमूव किया जा सकता है। अगर मैं ऑफिस की बात करूं ऑफ द लोकसभा स्पीकर, तो आर्टिकल 93 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि लोकसभा के अंदर एक डिप्यूटी स्पीकर होगा और एक स्पीकर होगा। यहाँ पे भैया सिंपल मेजॉरिटी में उनका इलेक्शन होगा और यहाँ पे उनको डिस्क्वालीफाई किया जाता है, बट उससे पहले 14 दिन का उनको नोटिस पीरियड देना पड़ेगा एंड एक नो कॉन्फिडेंस मोशन को चलाने की जरूरत है। क्वालिफिकेशन ऑफ द स्पीकर की बात करूं तो there are no specific qualification for becoming speaker, which means any member is entitled to be considered. तो यहाँ पे लोकसभा का कोई भी मेंबर स्पीकर बन सकता है, इसके लिए कोई भी एलिजिबल, अ, एलिजिबिलिटी नहीं है, ठीक है। How is the post of speaker distinct from other members in the house? अब देखो लोकसभा में तो 543 मेंबर्स होते हैं, है ना, तो ये जो लोकसभा का स्पीकर है ये अदर मेंबर्स से डिफरेंट कैसे होता है, इसे समझते हैं। The speaker is the presiding officer, है ना, जो जब लोकसभा चलेगा, है ना, जब उसमें सेशंस होने शुरू होंगे तो इसका प्रिसाइडिंग ऑफिसर के रूप में कौन काम करता है, तो स्पीकर काम करता है and plays a crucial role in parliamentary democracy. The post differs from other members in the following ways. The placement of the speaker chair in the house, ठीक है, जो स्पीकर का चेयर होता है वो बिल्कुल डिफरेंट होता है, वो जो, अ, मेंबर्स होते हैं लोकसभा के उससे अलग जो है इनकी सीट होती है। He, she has a casting vote and is in charge of the functioning of house and plays a crucial constitutional role in dealing with disqualification of the members. तो यहाँ पे देखिए एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है लोकसभा का स्पीकर अगर किसी मेंबर को डिस्क्वालीफाई करना होता है। साथ ही साथ उनकी जो प्लेसमेंट होती है, उनकी जो चेयर होती है जहां पे वो बैठते हैं वो बाकी के मेंबर्स से अलग बैठते हैं। साथ ही साथ आ, <clears throat> जो लोकसभा की फंक्शनिंग्स होती हैं उनको लीड भी कौन करते हैं, लोकसभा के स्पीकर कहते हैं। The salary of the speaker is drawn from the consolidated fund of the India, unlike for other members. तो अदर जो एमपीज है उनके जो फंड है, उनकी जो सैलरी है, ठीक है, उससे अलग लोकसभा की स्पीकर की जो सैलरी है ये कंसोलिडेटेड फंड से आती है। अब समझते हैं कि what are the powers of the speaker of the Lok Sabha, ठीक है। सो यहां पे decides how the Lok Sabha is conducted. The conduct of government business is decided by the speaker in consultation with the leader of the house, ठीक है। तो लोकसभा में जो लीडर होगा, लीडर ऑफ द हाउस होगा, उसके कंसल्टेशन से यहां पे प्रोसीडिंग्स, लोकसभा की प्रोसीडिंग्स चलाई जाती है under the mentorship of speaker of the Lok Sabha. Prior permission of the speaker is required for members to ask a question or to discuss any matter. अगर किसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को कोई क्वेश्चन पूछना है, कोई डिस्कशन करना है, तो उससे पहले आपको परमिशन लेनी पड़ेगी स्पीकर ऑफ द लोकसभा की। The speaker has vast power ensuring that rules and procedure for the functioning of the house are followed.
Member of Lok Sabha, member of, sorry, Lok Sabha के अंदर जितने भी मेंबर्स हैं उनको लोकसभा के कुछ नियम मानने पड़ेंगे। अगर कोई ये नियम मानता नहीं है, ठीक है, तो उसको डिस्क्वालीफाई करना या लोगों को ये डायरेक्ट करना कि आपको नियम मानने की जरूरत है, लोकसभा की डेकोरम को मेंटेन करने की जरूरत है, ठीक है, ये इंश्योर करने का काम भी किसका होता है, तो लोकसभा के स्पीकर का होता है। The speaker has the power to expunge, expunge यानी कि इन फुल और in part, remarks that he she may consider to be unparliamentary. Critical remarks against the ruling party may not be published if the speaker decide to expunge them. तो यहां पे इसके पास एक पावर होता है एक्सपंज करने का। एक्सपंज करने का मतलब है या तो पूरी तरीके से पार्ट कर रहे हो या तो आप पार्शियली पार्ट कर रहे हो। When the treasury benches seen thin in the house, the speaker can disregard a request for division and push a bill through by voice vote. तो यहां पे एक बिल को पुश भी कर सकता है वॉइस वोट की मदद से। तो ये कुछ पावर्स थे किसके, लोकसभा के, लोकसभा के स्पीकर के। आगे आता है no confidence motion. One of the most important times when a speaker impartially impact the opposition is when a motion of no confidence is moved against the government. अगर गवर्नमेंट के खिलाफ एक नो कॉन्फिडेंस मोशन प्रेजेंट होता है तो वहां पे भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कौन, लोकसभा का speaker. For example, when the YSRCP and TDP gave notice for a motion of no confidence in 2018, the then speaker adjourned the house several times before admitting the motion and putting it to vote. तो यहाँ पे जब नो कॉन्फिडेंस मोशन आता है, ऑपोजिशन पार्टी किसी करंट गवर्नमेंट के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन को रेज करती है, तो यहाँ पे प्रोसीडिंग को बहुत बार कैंसल आउट करने की भी पावर होती है किसके पास, तो स्पीकर ऑफ द लोकसभा के पास। कास्टिंग वोट की बात करूं तो article 100 of the Indian constitution, the chairman of Rajya Sabha और speaker of Lok Sabha shall not vote in the first instance but shall exercise a casting vote in the case of any equality of vote. तो यहां पे देखिए, कभी भी कोई चीज के लिए वोटिंग हो रही है तो इनिशियली राज्यसभा का जो स्पीकर होगा या लोकसभा का जो स्पीकर होगा, इनिशियली वो वोट कास्ट नहीं करता है, बट अगर, अगर भैया किसी मैटर में, आ, किसी मैटर में वोटिंग इक्वल हो जाए तो ऐसे में डिसीजन मेकिंग वोटिंग करने का काम कौन करेगा, तो लोकसभा का speaker. Conventionally the speaker votes in favour of the government, और जनरली हमेशा यही होता है कि जो गवर्नमेंट होती है उसी का कैंडिडेट स्पीकर बनता है, तो वो गवर्नमेंट के फेवर में ही वोट डालने का काम करता है। Disqualification of members. The 10th schedule of anti-defection law introduced to the constitution through the 52nd Amendment Act of 1985 Gives the speaker the house the power to disqualify legislature who defect from a party. तो यहाँ पे मेंबर्स को डिस्क्वालीफाई करने का भी पावर इनके पास होता है अगर रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो नहीं किए जाते। In the Kihoto Hollohan case 1992, the Supreme Court upheld the power vested in the speaker and said that only the final order of the speaker will be subject to judicial review. In 2020, the Supreme Court had ruled that speakers of assemblies and Lok Sabha must decide disqualification pleas within 3 months except in extraordinary circumstances. तो यहाँ पे डिस्क्वालिफिकेशन का भी पावर किसे मिलता है? तो लोकसभा के स्पीकर को मिलता है अगर कोई member of parliament certain rules and regulations को फॉलो नहीं कर रहा है। ठीक है, जैसे एक एग्जांपल के तौर पे समझते हैं, अभी रिसेंटली पंजाब के, पंजाब के अंदर वारिस पंजाब दे नाम का एक, अ, ऑर्गेनाइजेशन है जो कि खालिस्तान की डिमांड करता है। ठीक है, वहाँ से अमृतपाल उसके जो प्रेजेंट लीडर है वो जीत जाते हैं जब वो जेल में होते हैं। ठीक है, अब जब वो जेल में है वो जीत गए, ठीक है, जेल में है वो जीत गए, बट यहाँ पे उनको स्पीकर को, है ना, जहाँ पे वो बैठेंगे लोकसभा में जाके बैठेंगे, बट अभी वो जेल में तो लोकसभा में बैठ नहीं सकते, तो उन्हें स्पीकर को पहले से इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि ये ये चीज है, मैं जेल में हूँ एंड मैं लोकसभा के प्रोसीडिंग्स में पार्टिसिपेट नहीं कर पाऊँगा। और अगर आप without informing the Lok Sabha speaker नहीं पार्टिसिपेट करते हैं in the proceedings of Lok Sabha, तो आपको ऐसे केसेस में लोकसभा का स्पीकर डिस्क्वालीफाई कर देगा। ठीक है, तो ये पावर्स भी लोकसभा के स्पीकर्स के पास होता है। अब समझते हैं कि क्यों ऑपोजिशन, ऑपोजिशन सॉरी, आ, क्यों <clears throat> जो बीजेपी की अलाइज है बिहार के अंदर, आंध्र प्रदेश के अंदर, उनको अपना कैंडिडेट चाहिए as a Lok Sabha speaker. For the opposition to have a voice in the house, the speaker neutrality, impartiality is an essential check and balance. ठीक है, तो यहाँ पे आप देखोगे ऑपोजिशन के लिए भी लोकसभा का स्पीकर एक न्यूट्रल बंदा होना बहुत ज्यादा जरूरी है उनके लिए, है ना। एनडीए अलाइज जो बिहार में है, आंध्र प्रदेश में है, एंड ऑपोजिशन के लिए भी एक ऐसा न्यूट्रल बंदा लोकसभा के स्पीकर के रूप में इलेक्ट हो, ये उनके लिए भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। What makes the speaker even more important is that he, she is considered the final interpreter of the provision of the Constitution of India in matters dealing in, with the Lok Sabha, the rules of procedure and conduct of business of Lok Sabha. तो यहाँ पे आपको मैंने बताया कि जो रूल्स हैं लोकसभा के, उसके प्रोसीडिंग्स के रूल्स हैं, ये माना जा रहा है, इसको इंश्योर करने का काम भी किसका है, लोकसभा की स्पीकर का है, यानी कि ये लोकसभा को इंटरप्रेट करता है। ठीक है, He, she also decide on the disqualification of a member and is the final authority on matters of defection. तो जो कैंडिडेट्स हैं, एमपीज हैं, ठीक है, उनको डिस्क्वालीफाई करने का काम भी, पावर भी इनके पास होता है। The power of the speaker under the 10th schedule of the constitution is perhaps more significant than how the house conducted because defecations can alter number in the house and cause a government to fall. तो यहाँ पे देखिए, इन केस बहुत सारे कैंडिडेट्स को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है, ऐसे केस में, केसेस में गवर्नमेंट फॉल भी हो सकती है। तो इस तरीके से आपको पता चलता है कि एक स्पीकर रीजन भी बन सकता है किसी गवर्नमेंट के गिरने, गिरने का। If the speaker act in a timely manner and disqualify such members, then the new government may not have a majority. Obviously, बहुत सारे डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएंगे तो मेजॉरिटी की गवर्नमेंट नहीं होगी। However, a delay in deciding the disqualification petition can violate the 10th schedule. For example, the Supreme Court had directed in 2023 the then Maharashtra Assembly Speaker to initiate disqualification proceeding against MLAs of the two faction of the Shiv Sena at the earliest. The petitions of disqualification has been pending for more than 1.5 years at that point, which had caused the Uddhav-led administration to fall. तो यहाँ पे डिस्क्वालिफिकेशन को रोका भी जा सकता है पर्टिकुलर, अ, लोकसभा के स्पीकर के द्वारा। तो ये सारे पावर्स हैं जिसकी वजह से even opposition, even BJP government, even BJP की जो अलाइज है in the, in the Andhra Pradesh and Bihar, ये सभी चाहते हैं कि उनका कैंडिडेट, जैसे जो ऑपोजिशन है इंडिया इंडिया अलाइज, वो चाहती है कि एक न्यूट्रल बंदा as a speaker of Lok Sabha बैठे, है ना, बट बाकी की जो अलाइज है आंध्र प्रदेश एंड बिहार की, वो चाहती है कि उनका एक अपना कैंडिडेट लोकसभा के पोस्ट पे बैठे, लोकसभा के स्पीकर के पोस्ट पे बैठे, ठीक है। सो ये था हमारा आज का पहला इंपॉर्टेंट। अब बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज की तरफ। अगला न्यूज है 3 crore additional rural and urban houses under PMAY। तो यहां पे देखिए क्या हुआ है, 3 करोड़ एडिशनल, अभी अभी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने शपथ लिया है। शपथ लेते ही इन्होंने सबसे पहला काम किया है, सबसे पहला काम कि 3 crore additional rural and urban houses को मंजूरी दी दी है कि आप इतने करोड़ हाउसेस को कंस्ट्रक्ट करिए अंडर दी PMAY scheme. आइए समझते हैं ये PMAY स्कीम क्या है। उससे पहले इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर सबसे पहले न्यूज को डिस्कस करेंगे। हम डिस्कस करेंगे house scarcity in India. House scarcity का मतलब है घरों की कमी, भारत के अंदर घरों की कमी। प्रधानमंत्री आवास योजना क्या है, जिसे हम PMAY के नाम से जानते हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन क्या है एंड प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण क्या है, इसे भी डिस्कस करेंगे एंड करंट स्टेटस क्या है इसे भी डिस्कस करेंगे।
सो न्यूज ये है कि chairing the maiden cabinet meeting of his third term, Prime Minister Modi approved government assistance for the construction of 3 crore rural and urban houses under Pradhan Mantri Awas Yojana. Of the 3 crore houses, 2 crore will be constructed under Pradhan Mantri Gramin, while 1 crore under Pradhan Mantri Awas Yojana Urban. तो यहाँ पे प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत आपको एक अर्बन डेवलपमेंट, अर्बन एरियाज में हाउसिंग के लिए एक स्कीम देखने को मिलेगा और एक मिलेगा रूरल एरियाज में, ठीक है। तो यहाँ पे प्रधानमंत्री ने जैसे ही अपने थर्ड, थर्ड टर्म की शुरुआत की, यहाँ पे 3 करोड़ घरों को कंस्ट्रक्ट करने के बारे में यह मंजूरी दे दी गई है, जहां पे 2 करोड़ घर बनाए जाएंगे गांवी एरिया में अंडर द प्रधानमंत्री आवास योजना रूरल, एंड 1 करोड़ घर यहाँ पे बनाए जाएंगे शहरों में अंडर द प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, ठीक है। आइए हाउसिंग स्कार्सिटी इन इंडिया के बारे में बात करते हैं। So currently according to the government's estimate there is a shortage of around 20 million houses in rural areas and 3 million in urban centres. तो यहां पे अगर मैं रूरल एरियाज की बात करूं, गवर्नमेंट डेटा के बारे में ही बात करें, according to the government data लगभग 20 मिलियन घरों का अभाव है कहां पे, रूरल एरियाज में, ठीक है। साथ ही साथ 3 मिलियन घरों का अभाव है अर्बन एरियाज में। ये गवर्नमेंट की डेटा के बात कर रहे हैं हम, ठीक है। 3 मिलियन घरों का अभाव है अर्बन एरियाज में। According to a study by the ICRER, urban housing shortage increased by 54%. जो अर्बन हाउसिंग शॉर्टेज है, यानी कि शहरों में जो घरों की कमी है, ये इंक्रीज हो गई है। पहले ये 1.88 करोड़ हुआ करती थी, यानी कि 2012 में, अब ये 2.9 करोड़ हो गई है 2018 में। ये बात भी आपको याद रखनी है। अब प्रधानमंत्री आवास योजना के बारे में बात करते हैं पहले, उसके बाद प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन एंड फिर रूरल के बारे में बात करेंगे। Pradhan Mantri Awas Yojana is a flagship housing initiative of the government of India launch in 2015 with the aim of providing affordable housing to the urban and rural poor. तो यहां पे प्रधानमंत्री आवास योजना की शुरुआत होती है as a central government initiative, जहां पे central government affordable housing provide करेगी भारत के गांवी एरिया में रहने वाले गरीबों के लिए एंड भारत के शहरों में रहने वाले गरीबों के लिए। ये स्कीम लॉन्च होता है 2015 के अंदर। The mission envision housing for all, ये जो स्कीम लॉन्च किया गया था 2015 में, जिसे हम प्रधानमंत्री आवास योजना के नाम से जानते हैं, ठीक है, इसे लॉन्च किया गया था एक थीम के अंदर जहां पे हम ये इंश्योर कर रहे हैं, जहां पे सरकार ये इंश्योर कर रही है कि भारत के सभी सिटीजन्स के पास अपना एक घर होगा, मतलब हर एक परिवार के पास अपना एक घर होगा by the year 2022, marking the 75th year of India's independence. तो यहाँ पे टारगेट ईयर जो रखा गया था affording affordable housing for all, ये टारगेट ईयर 2022 था, बट अभी तक हमने ये अचीव नहीं किया है। It is a centrally sponsored scheme, but both the union and state government are supposed to financially contribute to it. तो यहाँ पे ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, बट हालांकि इसमें स्टेट गवर्नमेंट का ज्यादा सेंट्रल गवर्नमेंट का कंट्रीब्यूशन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब समझते हैं कंपोनेंट्स ऑफ प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, यानी कि प्रधानमंत्री आवास योजना जो अलग-अलग फेज में लॉन्च किया गया था। एक फेज जो कि फोकस करेगी अर्बन एरियाज में हाउस डेवलपमेंट के, एक फेज था जो कि फोकस करेगी रूरल एरियाज के लिए। तो सबसे पहले अर्बन एरियाज की बात करते हैं। Targets urban areas to address housing shortage among the economically weaker section of the society, low income group and middle income groups. तो यहाँ पे अर्बन एरियाज में जो economic weaker section of the society के लोग हैं उनको फोकस किया गया, लो इनकम ग्रुप वाले लोगों को फोकस किया गया और साथ ही साथ मिडिल इनकम ग्रुप वाले लोगों को फोकस किया गया एंड उन लोगों को अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोवाइड किया गया। Focus on the development of affordable housing through various approaches like in situ slum redevelopment, affordable housing in partnership, beneficiary led individual house construction, credit link subsidy scheme. तो इन अप्रोचेस के थ्रू प्रधानमंत्री आवास योजना को इनिशिएट किया गया कहां पे? अर्बन एरियाज के अंदर, यानी कि शहरों में। अब प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण या रूरल एरियाज की बात करें, focus on providing affordable housing to the rural poor, है ना, गांव में रहने वाले जो गरीब लोग हैं उनको फोकस करते हुए अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोवाइड करना। Aims to construct durable house with basic amenities for household in rural areas who do not own a पक्का हाउस। तो यहाँ पे गांव में रहने वाले जो किसान हैं, जो गरीब लोग हैं, जिनके पास पक्का मकान नहीं है, उनको अफोर्डेबल पक्का मकान प्रोवाइड करना, ये इसका फोकस था। बजट एलोकेशन की बात करूं रूरल एंड पुअर की, तो ऑफ द प्रधानमंत्री Awas Yojana combined received rupees eighty thousand six seven crore in the interim budget release in February 2024। So Nirmala Sitharaman ji हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं और इन्होंने, अगर आपको याद हो, फर्स्ट फरवरी को इंटरिम बजट रिलीज किया था। देखिए इंटरिम बजट जो है ये एक आप कह सकते हैं छोटा सा बजट होता है, बजट का एक डेमो फॉर्म होता है। अब ये कंप्लीट बजट जो है वो रिलीज करेंगे जुलाई के महीने में। तो इंटरिम बजट में निर्मला सीतारमन जी ने इस पर्टिकुलर स्कीम को, यानी कि प्रधानमंत्री आवास योजना के स्कीम को लगभग 80,671 करोड़ रुपीस अलॉट किए थे कि भैया इतना पैसा और लगाया जाएगा इस स्कीम के अंदर।
अब प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के बारे में बात करते हैं। So the main aim of the scheme is to provide pakka house with some of the basic amenities. This scheme is meant for people who do not own a house and people who live in kacha house or houses which are severely, severely damaged. तो यहाँ पे प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण का मतलब ये है कि ऐसे गरीब गांव में रहने वाले जो गरीब जिनके पास पक्का मकान नहीं है, कच्चा मकान है, उनको पक्का मकान प्रोवाइड करना एट अ अफोर्डेबल रेट। साथ ही साथ एक ऐसा पक्का मकान होगा जहां पे बेसिक अम्यूनिटीज भी होगी, यानी कि टॉयलेट भी होगा, किचन भी होगा, टैप वाटर कनेक्शन भी होगा। At present, the minimum size of the house to be built under Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin scheme is 25 square meter with a hygienic cooking space. तो यहां पे इतने स्पेस में आपको घर मिलेगा। कंसर्न मिनिस्ट्री कौन है, यानी कि प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण को इंप्लीमेंट करने वाली मंत्रालय कौन सा है, तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब कॉस्ट शेयरिंग की बात करते हैं इन द प्रधानमंत्री आवास योजना, ठीक है। So the cost of the unit is shared in a 60-40 ratio between the central and state government in plain areas, that is 1.2 lakh of assistance for each unit. तो यहां पे देखिए क्या होगा, लेट्स से भैया, आ, 2 लाख रुपए देने हैं, लेट्स से सरकार को 2 लाख रुपए देने हैं, तो इसमें से 60% अमाउंट जो है ये सेंटर बियर करेगी एंड 40% अमाउंट जो है ये स्टेट बियर करेगी। यहां पे मैं किसकी बात कर रहा हूं, प्लेन एरियाज की बात कर रहा हूं, है ना। माउंटेनियस एरियाज की शेयरिंग अलग है, प्लेन एरियाज की शेयरिंग अलग। In the Himalayan states, north eastern states and the UT of Jammu and Kashmir, the ratio is 90-10 with up to 1.30 lakh of assistance for each unit. तो यहां पे आप देखो, यहां पे जो टोटल अमाउंट है 1,20,000 का है, 1,20,000 का है, जिसमें से 60% सेंटर बियर करेगा, 40% स्टेट बियर करेगा। किसकी बात कर रहा हूं, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, और ग्रामीण कौन सा, जो प्लेन एरियाज वाले। बट वही अगर मैं उत्तराखंड की बात करूं तो यहां पे 1,30,000 का खर्चा किया जाएगा, जिसमें से 90% सेंटर बियर करेगी एंड 10% जो है ये स्टेट बियर करेगी। अगर ये यूटी है तो ये यूटी यहां पे यूटी बियर करेगी 10%, ठीक है। Media reports have said that center has decided to increase the cost of construction of Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin House from existing 1.2 lakh to rupees 1.8 in plains and 1.3 lakh to rupees 2 lakh in hilly areas. तो आने वाले टाइम पे ये जो 1,20,000 का इन्वेस्टमेंट है ये 1.8 लाख का हो जाएगा। यहाँ पे जो 1,30,000 का इन्वेस्टमेंट है ये 2 लाख तक पहुंचने वाला है, ठीक है। 100% finance, financing from the center for union territory including the UT of Ladakh. तो यहाँ पे लद्दाख यूटी में 100% जो प-, अ, जो पैसा है ये कौन लगाता है? सेंटर लगाता है। बात को समझना, मैंने क्या कहा, कॉस्ट शेयरिंग की बात की। अगर प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण की अगर मैं बात करूं, ठीक है, और प्लेन वाले किसी गांव की बात करूं, लेट्स से मैं उत्तर प्रदेश में किसी गांव की बात कर रहा हूं, तो वहां पे घर बनाने के लिए 1,20,000 रुपए सरकार आपको देगी। इस 1,20,000 में से 60% पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट लगाएगी, 40% पैसा स्टेट गवर्नमेंट लगाएगी, ठीक है। और ये अमाउंट 1,20,000 का अमाउंट आने वाले टाइम पे 1,80,000 हो जाएगा। अब आते हैं हिली एरियाज में, जैसे मैं उत्तराखंड की बात करूं तो उत्तराखंड में अगर, अगर घर बनाना है तो वहां पे 1,30,000 का असिस्टेंस दिया जा रहा है, जिसमें से 90% असिस्टेंस सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, 10% असिस्टेंस स्टेट गवर्नमेंट देगी। अगर यूटी है तो यूटी देगी, ठीक है, 10%। और ये अमाउंट बढ़कर 2 लाख होने वाला है, ये बात भी आपको याद रखनी है, ठीक है। Salient features of the scheme. Beneficiaries are identified using parameters from socio-economic and caste census 2011 data and verified by Gram Sabhas. तो यहां पे देखिए कौन गरीब है, किसके पास पक्का मकान नहीं है, ये आप वेरीफाई कैसे करोगे, तो 2011 की सेंसस के अकॉर्डिंग एंड साथ ही साथ ग्राम सभा के जो मेंबर्स है वो विजिट करेंगे कि आपके पास पक्का मकान एक्चुअल में है कि नहीं, एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ये मकान अलॉट किए जाएंगे। Beneficiary are entitled to 90-95% percent days of unskilled labor under Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Assistance for construction of toilets up to rupees 12,000 to be provided under Swachh Bharat Mission Gramin in collaboration with MNREGA or other schemes. Payment are made electronically direct to bank account or post office account that are linked to Aadhaar. तो यहाँ पे 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग साथ ही साथ ग्राम सभा की तरफ से वेरिफिकेशन आएगा कि आपके पास एक्चुअल में पक्का मकान है कि नहीं, और अगर नहीं है तो आप वेरीफाई हो जाओगे और उसके बाद आगे का प्रोसेस चलेगा, ठीक है। उसके बाद, अ, मनरेगा में आपको यहाँ पे मनरेगा से आपकी एफिलिएशन होनी चाहिए, रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। साथ ही साथ टॉयलेट्स के लिए यहाँ आपको, आपको 12,000 रुपए मिलने वाले हैं टॉयलेट्स के, अ, बनाने के लिए। जो पैसा है ये आपके बैंक अकाउंट में या पोस्ट ऑफिस के थ्रू आपको मिल जाएगा। आपका सिर्फ आधार जो है वो लिंक्ड होना चाहिए। परफॉर्मेंस की बात करूं तो out of the overall mandated target of 2.95 crore houses allocated to states UT under the Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin, more than 2.94 crore houses have already been sanctioned to the eligible beneficiary by the state UT. तो यहाँ पे टारगेट हमने रखा था 2.95 करोड़ का कि हम इतने घर प्रोवाइड करने वाले हैं प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंदर, ठीक है, जिसमें से 2.94 करोड़ घर ऑलरेडी एलोकेट कर किए जा चुके हैं, कंस्ट्रक्ट नहीं हुए बट एलोकेट किए जा चुके हैं। 2.61 crore houses have already been completed and इतने घर 2.6 आउट ऑफ 2.95 करोड़ 2.94 करोड़ हाउसेस जो एलोकेट किए जा चुके हैं, 2.61 करोड़ घर जो है ये ऑलरेडी कंस्ट्रक्ट किए जा चुके हैं। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन यानी कि शहरी।
Housing for all is one of the major flagship program of Government of India launched on 25 June 2015 and being implemented by Ministry of Housing and Urban Affairs. मैंने आपको बताया कि प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण को इंप्लीमेंट करने का काम करेगा ministry of rural development, but यहां पे प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन को इंप्लीमेंट करने का काम करेगा ministry of housing and urban affairs. It will ensure all weather pakka houses to all eligible beneficiary in the urban areas of the country through states or UT or central nodal agency by the year 2022 when nation completes 75 years of independence. तो यहाँ पे हमारा टारगेट था कि भैया सभी घरों तक, सभी फैमिलीज के पास अब पक्का मकान होगा शहरों में, ठीक है। और ये टारगेट 2022 का था जब हम लोग 75 साल ऑफ इंडिपेंडेंस सेलिब्रेट कर रहे थे। The scheme covers the entire urban area of the country, that is all statutory towns as per census 2011 and towns notified subsequently including notified planning और development areas. तो यहाँ पे 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग सभी टाउन्स यहाँ पे कवर हो रहे थे। अगर मैं वर्टिकल्स की बात करूं प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन की, तो यहाँ पे देखिए अलग-अलग वर्टिकल्स है, जैसे एएचपी अफोर्डेबल हाउसिंग पार्टनरशिप, ठीक है, ये affordable housing partnership private sector and public sector के साथ हो सकता है। यहाँ पे जो ईडब्ल्यूएस फैमिली है इसको 1.5 लाख का क्या मिलता है, असिस्टेंस मिलता है। उसके बाद है BLC, beneficiary led individual house construction और इनहांसमेंट, यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ग्रांट मिलता है 1.5 लाख का। उसके बाद सीएलएसएस, यह है क्रेडिट लिंक सब्सिडी स्कीम, जहां पे आपको इंटरेस्ट मिलता है 3 से लेकर 6.5% का, ठीक है, इंटरेस्ट में सब्सिडी मिलती है। इन सेतु स्लम रीडेवलपमेंट, जहां पे 1 लाख का गवर्नमेंट ग्रांट मिलता है, 1 लाख रुपए का गवर्नमेंट ग्रांट मिलता है। तो प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन के वर्टिकल्स अलग-अलग है। फंडिंग की बात करूं तो it is implemented as a centrally sponsored scheme except for the component of credit link subsidy scheme which is implemented as a central sector scheme. While the government of India provide financial assistance, state government or UT implement the scheme including selection of beneficiary. तो यहाँ पे beneficiaries का selection state या यूटी करती है, बट पैसा भैया सेंट्रल पे करेगी। कुछ इनिशिएटिव्स है प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन के अंदर, तो यहाँ पे अफोर्डेबल रेंटल हाउसिंग कॉम्प्लेक्स बनाए जा रहे हैं, global housing technology challenge India, ठीक है, ये इसके कंपोनेंट्स हैं। सीएलएसएस आवास पोर्टल, जहां पे 1 लाख रुपए का सरकारी क्या मिल रहा है, सब्सिडी मिल रहा है। उसके बाद अंगीकर, ठीक है, it is a campaign for social change management initiated by housing for all mission in 2019। It has achieved the objective to build capacities of Pradhan Mantri Awas Yojana urban beneficiary. Extension of timeline in August 2022, the government approved the con-, continuation of Pradhan Mantri Awas Yojana Urban up to December 31st, 2024 for the completion of already sanctioned houses till March 31, 2022. तो यहाँ पे आप सभी को पता है कि 2022 तक इसका टारगेट ईयर था, ठीक है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्योंकि काम पूरा नहीं हुआ था तो 31 मार्च 2022 तक जितने भी घरों को सैंक्शन किया गया है, उसको कंप्लीट करने के लिए 31 दिसंबर 2024 तक इस स्कीम को क्या किया है, आगे बढ़ाया है। परफॉर्मेंस आप देखोगे प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन का परफॉर्मेंस, तो यहाँ पे 118.64 लाख सैंक्शन किए गए हैं घरों को। उसके बाद 114.17 लाख घरों को ग्राउंडेड किए जा चुके हैं, 82.36 लाख घरों को कंप्लीट किया जा चुका है। 2 लाख करोड़ सेंट्रल असिस्टेंस जो है वो कम, अ, अ, कमिट किया गया है। 163926 करोड़ सेंट्रल असिस्टेंस रिलीज किया जा चुका है एंड 8 लाख करोड़ का यहाँ पे टोटल इन्वेस्टमेंट देखने को मिला है। ठीक है, तो ये था आज का हमारा दूसरा इंपॉर्टेंट न्यूज। आई होप ये दोनों न्यूज आपको कंफर्म हो गए होंगे। अब मिलते हैं कल Current Affairs के अपने अगले पड़ाव में। तब तक के लिए मैं शुभम सिंह अलविदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।